नमस्कार, आप देख रहे हैं hs bihar, मैं हूं आदेश पुरी। आज तेईस दिसंबर है और इस वीडियो में हम चर्चा करते हैं पटना से दैनिक प्रकाशित होने वाले समाचार पत्रों की वैसी खबरों का जिनका सीधा संबंध आपके और हमारे जीवन से है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहली खबर हमने लिया है हिंदुस्तान पेपर से और उसमें दिया हुआ है कि ब्रिटेन में जो एक कोरोना वायरस का नया स्ट्रेन म्यूटेशन किया हुआ जो उसका जो सेल है वो काफ़ी घातक बताया जा रहा है और ऐसे में उसके एक भी मामले भारत में नहीं आए हैं। आपको बता दें कि लगभग चौदह जो संक्रमित व्यक्ति जो हैं उनकी पहचान की गई है जो कि ब्रिटेन से आए हैं और भारत सरकार ने तेईस दिसंबर से यानी आज से लेकर इकतीस दिसंबर तक इंग्लैंड को जाने वाले हर एक फ्लाइट पर रोक लगा दी है। इसके साथ साथ नीति आयोग के सदस्य आपको बता दें कि डॉक्टर वी के पॉल ने बताया कि जो नया स्ट्रेन जो है वो संक्रामक अधिक है लेकिन घातक नहीं, तो इससे घबराने की ज़रूरत नहीं है और भारत जो है इसके लिए पूरी तरह से एहतियात बरत रहा है। तो वही इससे ही संबंधित अगली खबर हमने लिया है प्रभात खबर से, जिसमें दिया हुआ है कि सबसे बड़ा एक प्रश्न खड़ा हो गया था कि जो नया कोरोना वायरस का स्ट्रेन जो आ रहा है और भारत में जो टीकाकरण की तैयारियां चल रही है क्या उस पर वो प्रभावी होगा। तो इसको लेकर जो खबरें आ रही हैं कि ये टीकाकरण जो है पूर्ण रूप से उसके दूसरे स्ट्रेन के लिए भी प्रभावी होगा। वही अगली खबर भी हमने हिंदुस्तान से लिया है, इसमें दिया हुआ है कि सात निश्चय दो इसके इम्प्लीमेंटेशन पर नीतीश सरकार ने काफ़ी ध्यान दिया है और इसको लेकर जो है बिहार के सभी एक जिलों में मेगा स्किल सेंटर जो है जल्द ही खोले जाएंगे। आपको बता दें कि जिन विद्यार्थियों को I T I और पॉलिटेक्निक में नामांकन नहीं मिल पाएगा उनके कौशल विकास के लिए ये मेगा स्किल सेंटर जो है वो काम करेगी। अगली खबर भी हमने हिंदुस्तान से लिया, इसमें दिया हुआ है कल नीतीश सरकार की तीसरी कैबिनेट बैठक थी और इसमें चावल की आपूर्ति बनी रहे और किसानों को गारंटी मिल सके कि उनकी पूरी धान खरीदी जाएगी, इसके लिए पंचानवे सौ करोड़ राशि की गारंटी दी गई है सरकार के द्वारा और इसका आवंटन कर दिया गया है कि धान खरीदने में किसी भी तरह का दिक्कत का सामना न हो। वही अगली खबर भी हमने हिंदुस्तान से लिया, इसमें दिया हुआ है कि लगातार जो है कोरोना वायरस का ट्रायल जो है पटना एम्स में चल रहा है और जो वॉलंटियर हैं उनकी संख्या में दिनों दिन वृद्धि होती जा रही है। कल सबसे अधिक बासठ लोगों ने कोरोना जो वायरस है उससे संबंधित वैक्सीन को जो है ट्रायल के लिए अपने ऊपर लिया और लगातार जो है ये संख्या जो है बढ़ते जा रही है, यानी कि लोगों का जो विश्वास है उसमें बढ़ता ही जा रहा है। वही अगली खबर हमने प्रभात खबर से लिया है, जिसमें दिया हुआ है कि फरवरी तक नहीं होगी सी बी एस ई की परीक्षाएं। केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल ने कहा कि दसवीं और बारहवीं की बोर्ड परीक्षाएं जो है वो जनवरी फरवरी दो हज़ार इक्कीस तक नहीं होगी। फरवरी के बाद ही परीक्षा कब कराई जाएगी इसके बारे में पूर्ण जानकारी जो है आगे दी जाएगी।
वही अगली खबर हमने लिया है प्रभात खबर से। इसमें दिया हुआ है कि पटना में ये जो नया बस टर्मिनल बना है संपत चक के पास, वहाँ पर एक थाना बनेगा। और थाना इसलिए बनेगा क्योंकि बड़ी संख्या में लोग जो हैं वो बाहर से आएंगे और वहाँ से बस पकड़ेंगे और ये सिलसिला दिनों रात चलेगा। ऐसे में यात्रियों की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए एक थाना का निर्माण कराया जाएगा। वही अगली खबर भी हमने लिया है प्रभात खबर से। इसमें दिया हुआ है कि गणतंत्र दिवस समारोह में भाग ले सकेंगे आम लोग। आपको बता दें कि कोरोना वायरस के चलते स्वतंत्रता दिवस दो हज़ार बीस में आम लोगों को एंट्री नहीं दी गई थी और काफ़ी जो है वो प्रोग्राम जो स्वतंत्रता दिवस का था वो छोटा रखा गया था, सीमित रखा गया था और सीमित संख्या में ही लोगों को और जो उससे संबंधित लोग हैं, अतिथि हैं, उनको ही आने का मौका दिया गया था। लेकिन छब्बीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस को जैसा बताया गया है उसके अनुसार जो पहले की तरह हम लोग गणतंत्र दिवस समारोह का आनंद उठाते थे गांधी मैदान जाकर, वैसे ही उठा पाएंगे। वही अगली खबर हमने लिया है आ, हिंदुस्तान से। इसमें दिया है कि टीका के लिए प्रखंडों में बनेगा टास्क फोर्स और राज्य स्वास्थ्य समिति का सभी पी एच सी प्रभारी का टास्क फोर्स गठन करने का निर्देश। तो देश में कवायद चल रही है और पूरे तरह से प्रशासन जो है और सरकार जो है टीकाकरण को किस तरह से सफल बनाया जाए और राज्य और देश के सभी लोगों का टीकाकरण किया जाए, इसके लिए का प्रयास चल रहा है और इसके लिए बिहार में जो है टास्क फोर्स गठन करने का फैसला लिया गया है। वही अगली खबर हमने दैनिक भास्कर से लिया है। इसमें दिया हुआ है कि बी पी एस सी ने अपना वार्षिक कैलेंडर घोषित किया है और इसमें बताया गया है कि पैंसठवीं का जो अभी मेंस हुआ है फरवरी नवंबर पच्चीस से लेकर अट्ठाईस तक, उसका इंटरव्यू जो है अप्रैल में होगा और सड़सठवीं का जो पी टी परीक्षा है वो अक्टूबर में लिया जाएगा। हालांकि आपको बता दें कि बी पी एस सी लगातार दो तीन वर्षों से कैलेंडर जारी कर रही है, लेकिन ये कैलेंडर जो है अपने समय सीमा को पूरा नहीं कर पाता है। लेकिन हम आशा करेंगे कि जो नया कैलेंडर है दो हज़ार इक्कीस का वो अपने नियत समय को पालन करेगा और और जो भी छात्र हैं उनको फायदा होगा। वही अगली खबर दैनिक भास्कर से लिया है, जिसमें दिया हुआ है कि बिजली दर में दस प्रतिशत बढ़ोतरी करने के लिए बिजली कंपनी का प्रस्ताव। तो बिहार में बिजली की जो दरें हैं वो एक बार फिर से बढ़ सकती है और आपको बता दें कि देश में सबसे अधिक बिजली का दर बिहार में ही है और इसमें फिर से दस प्रतिशत बढ़ाने का प्रस्ताव जो है वो बिजली कंपनियों के द्वारा दिया गया है। और उनका कहना है कि लॉकडाउन के दौरान जो है वो उनके राजस्व की वसूली नहीं हो पाई थी, घाटा लगा हुआ था और इसकी भरपाई करना जरूरी है ताकि आगे भी बिजली का जो निर्बाध रूप से जो जो उसका ये है वो पूरा हो सके। वही अगली खबर हमने लिया है आपको दैनिक जागरण से, इसमें दिया हुआ है कि अगले साल पी पी यू का होगा अपना भवन। शिक्षा मंत्री आ, बिहार के अशोक चौधरी ने कल ए एन कॉलेज में एक समारोह में बताया कि पाटलिपुत्रा यूनिवर्सिटी जिसके लिए अपना भवन जो है वो अगले साल बनकर तैयार होगा और अभी तक जो है उसका भवन तैयार नहीं हुआ है। हालांकि विश्वविद्यालय जो है काम करना शुरू कर दिया है। तो ये थी आज पटना से प्रकाशित होने वाले समाचार पत्रों की वैसी खबरें जिनका सीधा संबंध आपके और हमारे जीवन से है। अगर आप हमारा ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक शेयर करें और हमारे पेज hs bihar को फॉलो जरूर करें। अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक शेयर करें और हमारे चैनल hs bihar को सब्सक्राइब जरूर कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद।